तीन दिन मेरे साथ रहेगा तो चरण पकड़ना पड़ेगा, पैर छूना पड़ेगा, गुरुजी कहना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
तीन दिन में ही चरण पड़ना पकड़ना पड़ेगा, गुरुजी कहना पड़ेगा।
अच्छा।
बच्चों को बहन जी के बराबर नहीं लाया जाता है। बच्चे तो बच्चे हैं, ठीक है, लंफट बच्चा है, काबू में नहीं आ रहा, गलत काम किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पॉलिटिकल पार्टी बनाने की जो का प्रयास जो अभी बनी नहीं है, बनाने का प्रयास कर रहे हैं, गलत काम किया है।
हम्म। पार्टी तो बन गया आजाद समाज।
जो करने में लगे रहते हैं, कहीं झगड़ा करने में लगे रहते हैं, जोर जोर से बोलने में लगे रहते हैं।
हम्म।
उनको कहीं लगता होगा कि हमारे ही जैसा चंद्रशेखर भी है, चलो भाई चंद्रशेखर बुला रहा है, चलो चलते हैं, भीड़ पैदा करते हैं।
हम्म। हम्म।
वो हमारे नौजवान बच्चों की इस प्रकार की भीड़ है, उस भीड़ में कोई जान नहीं है। वो सब बसपा को वोट देते हैं, वो सब बहन जी को मानते हैं।
हम्म। अच्छा।
भाई चंद्रशेखर, आप युवा हो, नौजवान हो, पढ़े लिखे हो, आप एडवोकेसी किए हो, ये चमचागिरी छोड़ो, चमचों चमचागिरी छोड़ो, बीएसपी से नाता जोड़ो, ये नारा
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। देश देश की राजनीति की जब भी बात होती है तो बहुजन समाज पार्टी के सुप्रीमो आयरन लेडी बहन कुमारी mayawati की बात जरूर होती है, लेकिन एक नाम बहुत तेजी से बहन कुमारी mayawati के पार्लर में जो है खड़ा होता हुआ नजर आ रहा है, जिनका नाम जो है भीम आर्मी के चीफ आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चन्द्रशेखर आजाद जी का है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि चन्द्रशेखर आजाद जो है बहुजन समाज पार्टी का विकल्प बनते जा रहे हैं, लेकिन इसकी क्या है सच्चाई, इस मसले पर आज हम बात करेंगे। बहुजन समाज पार्टी के केंद्रीय प्रभारी हैं लालजी मेधांकर जी।
कहते होंगे।
बहुत सर वायरल है।
हमारा हमारा अपना कहना है, हमारा अपना कहना है, माननीय बहन कुमारी mayawati जी जब 19 साल की थी तब साहब कांशीराम के संपर्क में आई।
हम्म। जी।
कोई भी जो वरिष्ठ हुआ है वो कभी न कभी नौजवान रहा है, बूढ़ा नहीं पैदा हुआ है।
जी।
बहन जी ने अपने नौजवानी में, यंग एज में जो करके दिखाया है, जो किया है बहन जी ने, जो आवाज़ उठाई है और जिस बात के चलते आज ये बहुजन मूवमेंट चल रहा है, उस बात से पूरे देश में अगर तुलना करें तो पूरे बहुजन समाज में कोई बहन जी के नखुने के बराबर नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
हमारे ही समाज के एक नौजवान को, एक लड़के को जिसमें ज़्यादा समझ नहीं है, ज़्यादा सोच नहीं है, उसको बेमतलब आप लोग इस लहजे में बहन जी के बराबर पेश कर रहे हो।
हम्म। हम्म।
मैं डॉक्टर लालजी मेधांकर पढ़ा लिखा आदमी हूँ, नौजवानी की उम्र से लगा हुआ हूँ, कई सारे राज्य में बहन जी ने एज ए प्रभारी लगाया है, कई सारा चुनाव लड़ाया हूँ।
जी। हम्म।
ज़्यादा किसी को नशा चढ़ता हो, वो बड़ा टैलेंटेड है लड़का, तीन दिन मेरे साथ रहेगा तो चरण पकड़ना पड़ेगा, पैर छूना पड़ेगा, गुरुजी कहना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीन दिन में ही चरण पड़ना पकड़ना पड़ेगा, गुरुजी कहना पड़ेगा।
अच्छा।
बच्चों को बहन जी के बराबर नहीं लाया जाता है, बच्चे तो बच्चे हैं, ठीक है, लंफट बच्चा है, काबू में नहीं आ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अरे भाई किसी घर में जो है तो किसी के चार बेटे पैदा होते हैं, एक बेटा शराबी निकल जाता है, अब माता पिता डांटते फटकारते हैं, समझाते हैं, एक बेटा लफुआ टाइप का निकल जाता है, लोफर टाइप का निकल जाता है, माता पिता डांटते हैं, समझाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब उसको जो गलत निकल गया उसको हमारी आइकॉन से, हमारी आदर्श से, माननीय बहन जी से कंपेयर करें, ये बहुत बुद्धिमानी का काम नहीं है।
हम्म। हम्म। मेन स्ट्रीम की मीडिया सर कर रही है कि वो उनके जो है विकल्प बनते जा रहे हैं।
अरे भैया आप आप यूट्यूबर हो, सोशल मीडिया चलाते हो, किसको मेन स्ट्रीम की मीडिया कह रहे हो?
जी।
फिर आप ही लोग कहते हो गोदी मीडिया, मोदी मीडिया, बिकी हुई मीडिया, मनुवादी मीडिया।
हम्म। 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 हम्म।
उस मीडिया को आप उस, उसको उसको कुछ कहे वो उसको नोटिस में लेने वाली चीज है।
हम्म।
आजकल तो मोदी जो इशारा करे वो मीडिया कहे, अब वो मीडिया तो किसी को भी कुछ भी कहेगा।
हम्म। हम्म।
चंद्रशेखर नौजवान हमारे समाज के लड़के हैं, नौजवान हैं, युवा हैं, घूमते हैं, टहलते हैं, गलत काम किया है।
हम्म। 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 हम्म।
पॉलिटिकल पार्टी बनाने की जो का प्रयास जो अभी बनी नहीं है, बनाने का प्रयास कर रहे हैं, गलत काम किया है।
हम्म। पार्टी तो बन गया आजाद समाज पार्टी।
ज्योतिबा राव फूले, साहू जी महाराज, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर, पेरियार रामास्वामी नायकर, भगवान गौतम बुद्ध, संत कबीर, संत रविदास, ये जो संत गुरु महापुरुष हैं, इन लोगों के मोमेंट को जो अंबेडकर बाद अधर में लटक गया था, इन संतों गुरुओं महापुरुषों का, उसको मान्यवर कांशीराम साहब ने संभाला है, संजोया है, उसको एक रूप दिया है जिसको बहुजन आंदोलन कहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आज का जो भारत है ये कांशीराम युग है, ये बाबा साहेब के सिद्धांतों का युग है।
हम्म। हम्म। जी।
माननीय बहन कुमारी मायावती जी को, बहन जी को 2001 में दिसंबर में 15 दिसंबर को कांशीराम साहब ने कहा कि मेरे बहुजन मूवमेंट का ये बह, मायावती उत्तराधिकारी हैं। बहन जी इतने बड़े मूवमेंट को लेकर चल रही हैं, बहन जी के खिलाफ या बहन जी को आ, कोई अपने मन में ये बात लाए कि मैं बहन जी का नुकसान करूंगा, मैं बीएसपी का नुकसान करूंगा, मैं जाऊंगा आरएसएस से मिल जाऊंगा, मैं जाऊंगा केसीआर के चरणों में गिर जाऊंगा, मैं जाऊंगा मोदी की बांह पकड़ लूंगा, मैं अखिलेश यादव को जाकर के उससे टिकट ले लूंगा, उससे मैं सीट मांग लूंगा, इस प्रकार की एक्टिविटी करने वाला कोई हमारा नौजवान वो सतबुद्धि का नहीं है, वो दुर्बुद्धि का है।
हम्म। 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 एक
इन संतों गुरुओं महापुरुषों का ऊपर जरा दिखा दो भैया, एक कैमरा इधर करो, हमारे संत गुरु महापुरुष लगे हैं।
दिखा दीजिए।
इन संतों गुरुओं महापुरुषों का अपमान है बहन जी के खिलाफ कोई पार्टी रजिस्टर्ड करवाना।
हम्म।
यदि कोई हमारे समाज से है, यदि कोई बहुजन समाज से है और कोई ये कहता है कि हम भी बाबा साहब को मानते हैं, ये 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 दुर्बुद्धि है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये गलत काम उस नौजवान लड़के ने किया है, इसको ज़्यादा हवा मत दीजिए।
हम्म।
हमारे नौजवान बच्चे जो 18 से लेकर 25 की एज के हैं, हम लोग टीच करने में लगे हुए हैं उन अपने छोटे भाइयों को, उन बच्चों को, उन बच्चों को टीच कर।
हम्म। बड़ा जनाधार सर युवाओं का रहता है।
अरे भाई हमारे बच्चे, अच्छा ये बताओ, कोई लड़का क्रिकेटर हो, खेल खेलता हो, अब मैं जो है वरिष्ठ एज में आ गया और मैं क्रिकेट नहीं खेलता हूं, तो वो अपने क्रिकेटर के भीड़ में जाके खड़ा होगा, बल्ला छटकाएगा वहां से, गेंद मारेगा वहां से।
हम्म। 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 हम्म।
हमारे पास तो संकोच में आएगा कि ये प्रभारी जी आ गए, ये मेधांकर साहब आएंगे, अभी भाषण देंगे, अभी कुछ सिखाएंगे, ये थोड़ा संकोच करेगा। वो जो हमारे नौजवान बच्चे हैं थोड़ा संकोच करते हैं, हम लोगों के साथ उठने में, बैठने में, खेलने में लगे रहते हैं, आंदोलन करने में लगे रहते हैं, कहीं झगड़ा करने में लगे रहते हैं, जोर जोर से बोलने में लगे रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको कहीं लगता होगा कि हमारे ही जैसा चंद्रशेखर भी है, चलो भाई चंद्रशेखर बुला रहा है, चलो चलते हैं, भीड़ पैदा करते हैं।
हम्म। हम्म।
वो हमारे नौजवान बच्चों की इस प्रकार की भीड़ है, उस भीड़ में कोई जान नहीं है। वो सब बसपा को वोट देते हैं, वो सब बहन जी को मानते हैं, वो सब बाबा साहेब के फॉलोअर बनेंगे।
हम्म। अच्छा। हम्म।
अभी इन मैच्योर हैं, धीरे धीरे सब मैच्योर हो जाएंगे, सब बहन जी की शरण में हैं।
हम्म। अब कह रहे हैं चंद्रशेखर जी ना समझ हैं, तो बहन जी काहे नहीं समझाती हैं उनको?
अरे भाई मैं कह तो रहा हूं कि मेरे पास आ जाए, मैं ही समझा देता हूं। बहन जी बहुत बड़ी हैं, बहन जी हमारी मसीहा हैं।
हाँ।
चंद्रशेखर हमारे पास आ जाए, हम समझा देते हैं, हम क्लास ले लेते हैं उनकी।
हम्म।
हाँ, युवा है, नौजवान हमारे पास चल करके आए, उधर कहाँ जा रहे हैं? अगर समझदार होते चंद्रशेखर, एडवोकेट सुरेश राव जी इधर बिहार में प्रभारी हैं, ये शंकर महतो अति पिछड़े के बेटा हैं, प्रदेश के अध्यक्ष हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
मैं, बहन जी ने मुझे राजस्थान में लगाया, महाराष्ट्र में लगाया, बहन जी ने दिल्ली में प्रभारी लगाया।
हम्म।
अगर बहन जी को अपने नौजवानों को पिछड़े अति पिछड़े दलित समाज को पिकअप नहीं देना होता, लीडरशिप नहीं देनी होती, तो बहन जी मुझे भी नहीं बनाती बिहार का प्रभारी।
हम्म। हम्म।
कहती नहीं ये मेधांकर बड़ा तेज तर्रार आदमी है, इसको नहीं लेना है भाई, ये गड़बड़ हो सकता है।
हम्म।
नहीं, बहन जी अपने समाज के तेज तर्रार लोगों को अवसर देती हैं, मौका देती हैं, आगे बढ़ाती हैं, लीडरशिप देती हैं।
हम्म।
वो चंद्रशेखर बुद्धि नहीं थी उसमें, समझ नहीं थी, या वो पहले से ही जो है, वो जो मैंने चार बेटों का उदाहरण दिया है, एक बेटा मेरा खराब है, वो पहले से ही गड़बड़ था, वो हमारी पार्टी की शरण में आया ही नहीं, वो हम लोगों के पास आया ही नहीं।
हम्म। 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 हम्म, वो तो वो तो कह, वो तो कहते हैं कि बहन जी हमारी बुआ है।
अगर वो आता हम लोगों के पास, हमारी टीचिंग लेता, हमारा कैडर लेता, समझदार हो जाता वो, तो आज ऐसे भटकता हुआ नजर नहीं आता जो भटकाव है उसमें।
हम्म। तो चंद्रशेखर जी तो हमेशा मीडिया में कहते हैं कि बहन जी हमको बुला लें, कभी बुआ कहते हैं, कभी माँ भी कह देते हैं उनको, तो बहन जी को तो उनको एक्सेप्ट करना चाहिए ना।
बहन जी किसी को नहीं बुलाती हैं, बहन जी सबको टीच करती हैं, सबको अवसर देती हैं।
हम्म। हम्म।
एक एक को बुलाएंगी थोड़े, पूरे समाज की लीडर हैं, पूरे समाज की नुमाइंदगी करती हैं बहन जी। चंद्रशेखर में समझ हो, बसपा का कार्यकर्ता बने और आए हम लोगों के साथ काम करे।
अच्छा सर।
वो भी किसी स्टेट का प्रभारी बन सकता है, वो भी नेता बन सकता है। ये बहन जी का बहुजन मूवमेंट चल रहा है, उसको भी अवसर मिल सकता है, लेकिन समर्पित होना होगा, समर्पण पैदा करना होगा संतों गुरुओं महापुरुषों में।
हम्म। हम्म।
कांसीराम साहब में, बहन जी में समर्पण पैदा करना होगा। जिसका समर्पण नहीं है उसको हम लेकर के निखट्टू को, बेईमान को, बेमतलब का अपना काम और क्यों खराब करेंगे?
हम्म। हम्म। हम्म।
जब गड़बड़ है तो उसको क्यों लेंगे भाई?
सर वो सर वो बहुजन समाज की लड़ाई लड़ते हुए सोलह सोलह महीने तक जेल में रहे, अभी उनको गोली लगी, बाल बाल बचे हो सर, आप कह रहे हैं कि लड़ाई नहीं लड़ते हो।
भैया लड़ाई वो जेल में डाले, जेल में निकाले, आरएसएस वाला, बीजेपी वाला, ठीक है।
हम्म, तो आरएसएस बीजेपी के खिलाफ में बोलते हैं।
आरएसएस बीजेपी वाला जेल में डालता है, जेल में निकालता है, पीछे से पैसा देता है और चमचे पैदा करता है।
हम्म। हम्म।
बहुजन समाज में महाराष्ट्र से लेकर के उत्तर प्रदेश तक, उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार तक, जगह जगह हमारे समाज में चमचाज पैदा किए गए हैं।
हम्म।
उन चमचों का ये जो मनुवादी पार्टियाँ हैं उपयोग करती हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम सब साफ साफ कहेंगे, भाई चंद्रशेखर आप युवा हो, नौजवान हो, पढ़े लिखे हो, आप एडवोकेसी किए हो, ये चमचागिरी छोड़ो, चमचों चमचागिरी छोड़ो, बीएसपी से नाता जोड़ो।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
ये नारा है, चमचों चमचागिरी छोड़ो, बीएसपी से नाता जोड़ो, बीएसपी में आकर के काम करो, अपना भला करो, समाज का भला करो।
बीएस बीएसपी का तो बीएसपी का हाँ। कैसे भला होगा सर? 403 विधानसभा के सीटें में एक सीट पर आ जाती है बीएसपी।
बेमतलब का सवाल मत करो भैया। बहुजन समाज पार्टी के पास लगभग चौदह परसेंट वोट है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
हमारे सड़सठ एमएलए तब जीते थे जब मात्र ग्यारह परसेंट वोट था। ग्यारह परसेंट वोट में सड़सठ जीत गए और आज चौदह परसेंट वोट में एक एमएलए जीत गया। इसका अर्थ होता है बसपा को रोकने के लिए षड्यंत्र किया गया है।
अच्छा।
मीडिया का इस्तेमाल किया गया, धन बल का इस्तेमाल किया गया।
हम्म। हम्म।
सपा की और बीजेपी की मिली भगत थी, चाहे तू लड़ ले या मैं लड़ लूँ, तू जीत जाए या मैं जीत जाऊँ, लेकिन बहुजन समाज पार्टी को नहीं जीतने दिया गया।
हम्म।
षड्यंत्र के तहत एक एमएलए पर लाया गया है।
हम्म।
बीएसपी का जनाधार इतना ज्यादा उत्तर प्रदेश में है कि उतने ही जनाधार पर हमने तो सबूत दे दिया।
हम्म।
हमारा 93 में मात्र 11.11 परसेंट वोट था, तब 67 जीते, और अब हमारे पास साढ़े तेरह परसेंट वोट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमें 100 एमएलए से कम जीतना ही नहीं चाहिए किसी कीमत पर, जो ट्रेंड है।
हम्म।
और बीएसपी का तो यह है, चूँकि बीएसपी ट्रायंगल बनाती है, जैसे ही उसमें आधा परसेंट एक परसेंट वोट बढ़ता है तो सीटों के जीतने का रेशियो कई गुना बढ़ जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, ये बीएसपी के साथ, बहुजन मूवमेंट के साथ धोखा किया है, षड्यंत्र किया है।
सर एक एक हम्म।
उस षड्यंत्र में उस षड्यंत्र में RSS, BJP, Akhilesh Yadav, Congress party, ये चारों ने षड्यंत्र करके हमारे मूवमेंट को रोकने की कोशिश किया है।
एक आखिरी हम्म। हम्म।
एक एमएलए हमारा एक एमएलए नहीं है, वो चौदह परसेंट वोट है, वो एक एमएलए सौ एमएलए है।
हम्म। हम्म।
मूवमेंट है, लड़ाई चल रही है।
हम्म।
नेक्स्ट टाइम वही एक एमएलए हमारा सौ में परिवर्तित होगा, दस एमएलए हमारा जो है वो फिर से दो सौ छह में परिवर्तित होगा, जो हम 2007 में जीत कर आए थे।
सर एक आखिरी सवाल लेंगे सर, मध्य प्रदेश के विधानसभा के चुनाव हुए, राजस्थान के विधानसभा के चुनाव हुए, बीएसपी भी चुनाव लड़ी और आज़ाद समाज पार्टी भी चुनाव लड़ी सर। ये दोनों पार्टियाँ जो है बहुत कम मार्जिन वोट से सर हारी और मुझे जहाँ तक सर लगा कि अगर दोनों पार्टियों का अगर गठबंधन होता तो शायद सर सरकार में होती, चाहे वो राजस्थान हो चाहे मध्य प्रदेश में। तो आपको नहीं लगता है कि ये दोनों
अरे भाई, आप पार्टी कह रहे हो उसे, ये भूल कर रहे हो आप।
हम्म। आज़ाद समाज पार्टी
हम तो उसको बेटा और भाई कह रहे हैं।
हम्म।
हम तो बेटा और भाई कह रहे हैं और अपने ही घर में सेंधमारी करने की कोशिश कर रहा है, अपने ही नेता को, अपनी ही मसीहा को हरवाने की कोशिश के चक्कर में वो विरोधी दलों से जाकर के मिल रहा है।
हम्म।
उसको पार्टी आप क्यों कह रहे हैं?
हम्म। कौन है विरोधी दल?
चमचा कहिए ना, दलाल कहिए ना, पिट्ठू कहिए ना, उसको पार्टी क्यों कह रहे हो आप?
कौन विरोधी दल?
हम अपने ही घर में से अलग हुए चमचा दलाल पिट्ठू को जो दूसरे के लिए काम कर रहा है उसको हम पार्टी नहीं कह सकते।
हम्म।
और गठबंधन उठबंधन ये सब नाटकबाजी है। वो हमारा भाई है, वो हमारा बेटा है, हमारे साथ आए, अपनी बुद्धि को साफ करे, इस मूवमेंट को बढ़ाए। जैसे लालजी मेधांकर नेता बन सकता है, बसपा का मूवमेंट चला सकता है, बहन जी के आधार पर यहाँ टिकट बांट सकता है, बहन जी अधिकार दे सकती हैं, ऐसे उसको भी अधिकार मिल सकता है।
जी।
इस मूवमेंट में आए, जुड़े, शरणागत हो, उसको इधर उधर नहीं भागना चाहिए।
आर एस प्रवीण को लेकर क्या कहिएगा? बहुत बड़े कद्दावर नेता थे सर, और वो जो है बीएसपी को छोड़ दिए हैं और एलिगेशन भी लगाए हैं बीएसपी पर, वो भाजपा के दबाव में जो है बीआरएस से गठबंधन टूटी।
भैया, हमारे बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के संविधान की बदौलत हमारे लोग अधिकारी बन रहे हैं, कर्मचारी बन रहे हैं।
हम्म। जी।
हाँ, ब्यूरोक्रेट में I S P C S भी बन रहे हैं, सेक्रेटरी बन रहे हैं, ज्वाइंट सेक्रेटरी बन रहे हैं, यहाँ तक कि चीफ सेक्रेटरी भी बन गए पी एल पूनिया जी।
हम्म। हम्म। जी।
बड़े बड़े पद ओहदे बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के संविधान की बदौलत हमें नसीब हो रहे हैं।
जी।
एक चीज देखी गई है पूरे ब्यूरोक्रेसी में,
जी।
अगर कोई ब्यूरोक्रेट हमारा आईएएस अगर वो तथाकथित मनुवादी सरकारों की गुलामी न करे, थोड़ा सा भी अंबेडकर बात पर चले, अपने संतों गुरुओं महापुरुषों का सम्मान करे, तो ये मनुवादी सरकारें उसको ऐसे किनारे लगा के रखती हैं, एक कोने में डाल के रखती हैं, न प्रमोशन होता है और न उसको पावर मिलती है, न उसको पैसा मिलता है।
हम्म। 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 हम्म।
कोई भी ब्यूरोक्रेट इनकी चमचागिरी करके वो ऊंचाई पे जाता है।
हम्म।
हम साफ तौर पे कहना चाहते हैं, मेरा तर्क है, मेरा लॉजिक है।
हम्म।
अब दिखाइए बहुजन समाज के लोगों को, कांग्रेस की सरकारें रही हैं लंबे अरसे तक, तेलंगाना में, आंध्रा में, जो आंध्रा प्रदेश था, और उसी कांग्रेस की सरकार के दौरान आर एस प्रवीण जी को आगे बढ़ने का अवसर मिला है।
हाँ। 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 जी। हम्म।
सरकारों की चमचागिरी करके तो वो ऊंचाई पे गए हैं, और जब अंतिम अवस्था आने की हुई, बुढ़ौती आने की हुई, तो अम्बेडकरवादी हो गए, सतबुद्धि आ गई है, आए बहुजन समाज पार्टी में।
हम्म। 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 हम्म।
हमारे नेता ने इतना बड़ा उनको काम दिया कि मेरे समाज का भटका हुआ आदमी आया है और आज वो मेरे ऊपर श्रद्धा कर रहा है, हमारी पार्टी को मान रहा है, हमें इसको बड़ा से बड़ा अवसर देना चाहिए।
हम्म।
बहन जी ने स्टेट का प्रभारी बनाया, बहन जी ने उनको जो है स्टेट का अध्यक्ष बनाया, और बहन जी ने सीएम कैंडिडेट बनाया।
हम्म। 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 हम्म, चुनाव भी लड़वाया।
हमारी बहन जी का दिया हुआ प्रभारी का पद, सीएम कैंडिडेट, प्रदेश का अध्यक्ष का पद उनको रास नहीं आ रहा है, और वो बीआरएस वाला कौन है, केसीआर, उसका तलुआ चाटना उनको मंजूर है।
हम्म। हम्म। केसीआर।
तो ऐसे चमचों, ऐसे गद्दारों से समाज को सावधान करते हैं और अलर्ट करते हैं कि अगर कोई हमारा ब्यूरोक्रेट, हमारा कोई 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 धनाढ्य भी हमारे में हो गया है, मजबूत भी हो गया है, अगर वो निकल के आता है बीएसपी में, तो मेरे कार्यकर्ता सम्मान करें, बहन जी के आदेश को माने, लेकिन नजर भी रखें, उसके फैन न बन जाएं, नजर रखें कि कब ये धोखा देगा।
हम्म। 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 हम्म।
नहीं धोखा देगा तो हम इसको मानेंगे, चलेंगे, और अगर धोखा देने की कुछ भी सोच रहा है उसको वॉच करें और फिर उसको किनारे लगाने का काम करें। आर एस प्रवीण ने पूरे मूवमेंट को, पूरे बहुजन मूवमेंट को, माननीय बहन जी को, हमारी पार्टी को, हमारे लाखों कार्यकर्ताओं के दिलों पर चोट किया है। आर एस प्रवीण का पतन होगा, आर एस प्रवीण की क्षति होगी, आर एस प्रवीण कहीं के नहीं रह पाएंगे, कोई सम्मान की नजर से उनको नहीं देखेगा।
हम्म। पता न होगा। हम्म। हम्म।
ये चीट करने का काम उन्होंने किया है मात्र सांसद बनने के लिए। अरे एक आदमी और आया था भाई, क्या नाम उसका, वो परिसंघ बनाया था कोई, वो उदित राज बन गया, कोई रामराज था, उदित राज बन गया।
हम्म। उदित राज। हम्म।
दिल्ली में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का जो स्थल है, रानी झांसी रोड पर अंबेडकर भवन है, वहां पे उन्होंने, अ, लॉर्ड बुद्धा क्लब के तहत एक संस्था बना करके और वो धर्मांतरण करवाया।
हम्म। हम्म।
आठ दस हजार आदमी दिल्ली एनसीआर के जुटे। ऐसे लगा कि अंबेडकर बात का कोई मसीहा आ गया है। उस बेचारे मसीहा की इतनी चाहत थी कि अपना परिसंघ भी खत्म किया, अपना लॉर्ड बुद्धा क्लब भी खत्म किया, अब मोदी ब-, चाचा से एक टिकट लेकर के आया, बीजेपी से एक टिकट लेकर के आया और सांसद बन गया।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन वो बीजेपी इन चमचों का इस्तेमाल करती है और फिर उनको लात मारने का काम करती है। फिर अगली बार उसको टिकट नहीं दिया, फिर सुनने में कहीं से आ रहा है जुगाड़बाजी कर रहे हैं, कोई टिकट दे दे।
हम्म।
एक सांसद बनने के लिए अंबेडकरवादी मूवमेंट पर चोट करने वाले ऐसे गद्दारों को ये समाज सबक सिखाएगा। उसी में से आर एस प्रवीण जी भी निकले कि एक सांसद बनने के लिए बेचारे दीन ईमान खराब किए हैं।
हम्म।
हो सकता है सांसद बने, हो सकता है ना बने, लेकिन अंबेडकरवादी मूवमेंट में तो उन्होंने अपने चेहरे पे कालिख लगाने का काम किया है।
हम्म। सर, ईवीएम को लेकर सवाल उठ रहा है, बहन कुमारी mayawati भी इस पर सवाल उठाई हैं, तो क्या लगता है कि बहन जी के कहने से बैलेट पेपर से चुनाव हो जाएगा?
नहीं, मैं ये तो नहीं कहता कि मात्र बहन जी के कहने से हो जाएगा।
हम्म।
देश की सारी पॉलिटिकल पार्टी कहें तब जा करके हो पाएगा।
हम्म। हम्म।
हमारी भी पार्टी एक पार्टी है, शायद इसीलिए इलेक्शन कमीशन संज्ञान में नहीं ले रहा है।
हम्म। हम्म।
बीएसपी बोलती रहती है, एक आध हमारे ही समाज के कुछ साथी और बोलते रहते हैं जिनकी पॉलिटिकल हैसियत नहीं बनी हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ईवीएम लाई कांग्रेस पार्टी अब यूज कर रही है भारतीय जनता पार्टी, ये दोनों जिम्मेदार हैं।
हम्म। हम्म।
और भी जो देश में पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जैसे ये क्षेत्रीय पार्टी बिहार की आरजेडी, जेडीयू इत्यादि हो गई, या शिवसेना इत्यादि हो गई, ये जो पार्टियां हैं, सारी पार्टियों को इसमें ये देखना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
अगर इनको संदेह है सबको कि ईवीएम में घोटाला हो रहा है तो सबको एक होकर के सारे राजनीतिक दलों को और फिर इलेक्शन कमीशन से मांग करना चाहिए सामूहिक रूप से कि ईवीएम को बंद किया जाए और बैलेट पेपर से चुनाव कराया जाए।
हम्म। हम्म।